Hello students, how are you? कैसे हैं आप? Today in this video we will Bonku Babu's friend. जैसे कि हम प्रीवियस वीडियो में अपना थर्टीन चैप्टर कर चुके हैं, बंकू बाबू कर चुके हैं और हमने उसमें बहुत अच्छे से पढ़ा भी है, समझा भी है, वर्ड मीनिंग भी करे हैं कि बंकू बाबू का बहुत काफ़ी मजाक उड़ाया जाता है और वो किसी को कोई जो है उल्टा जवाब पलट कर नहीं देते हैं, कैसे जो है किसी को हर्ट नहीं पहुंचाते हैं। जब एक दिन वह जो है अपने घर की तरफ शॉर्टकट रास्ते से जा रहा होता है, वो वह एक स्ट्रेंज लाइट देखता है तालाब के किनारे। तो वो क्या हो सकता है? तो इतना हम अपना प्रीवियस चैप्टर में कर चुके थे, तो चलिए इसको कंटिन्यू किया गया है नेक्स्ट चैप्टर में। तो वो जो स्ट्रेंज लाइट थी वो क्या थी, जो कि क्या कह रही थी, एक स्ट्रेंज वॉइस निकाल रही थी, मिलिपी पिंक कुर्क मिलिपी पिंक कुर्क, अनोखी आवाज़ आ रही थी बहुत तेज। तो बंकू बाबू हम ये पढ़ चुके थे, समरी कर चुके थे और अब हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं क्वेश्चन आंसर। ठीक है, अगर आप समरी सुनना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि साथ के साथ आपको जो है न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और सर्च कीजिए यूट्यूब पे Bonku Babu's friend summary. ठीक है, अगर आप थर्टीन चैप्टर सर्च करना चाहते हैं तो Bonku Babu summary by Rani Sharma search कीजिए। क्वेश्चन आंसर सर्च करना चाहते हैं, चैप्टर नेम बोलिए Bonku Babu's friend question answer by Rani Sharma. कोई ग्रामर का चैप्टर सर्च करना चाहते हैं तो चैप्टर नेम बोलिए, एक्सरसाइज विद आंसर्स बोलिए by Rani Sharma, definitely you will get. तो चलिए आगे बढ़ते हैं और हम इसको कर चुके हैं, आप समझते हैं इसके question/answers को। तो चलिए पहला है choose the correct answer, you have to choose one from the given options. तो बंकू बाबू ऑलमोस्ट जम्प्ड अप, एकदम से जंपू बाबू क्या हो गए, जम्प्ड अप हो गए, एकदम से शॉक हो गए वो। क्यों, क्या है इसका करेक्ट आंसर, क्यों जम्प्ड हो गए? Because he could not understand who was talking and what was being said, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि कौन बोल रहा है और ये क्या हो रहा है, उसे उन्हें जो है समझ नहीं आ रहा था। So the correct answer is B here. Okay, now see the second, though Bonku Babu could run away, Bonku Babu जो है भाग सकते थे, ही डिडंट, बट वह नहीं भागे। क्यों, क्यों नहीं भागे? Because he wanted to know who और what was the cause of the strange happening in the grove, ताकि वो जानना चाहते थे कि कौन है और क्या कारण है कि जो स्ट्रेंज है, जो अजनबी पर्सन है, जो दूसरे प्लानिट से आया है, वो क्या कर रहा था ग्रोव में, उस उपवन में। ठीक है, थर्ड पे आइए तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे ए होगा। थर्ड पे आइए, the creature realised he was not on Pluto.
क्रिएचर को, जो वो जंतु था, उसको रियलाइज महसूस हुआ कि वो जो है प्लूटो पर नहीं है। Because, क्यों महसूस हुआ? Because Bonku Babu did not reply to the strange language he spoke, क्योंकि बंकू बाबू ने उस बात का जवाब नहीं दिया था जो स्ट्रेंज लैंग्वेज बोली जा रही थी, ठीक है, जो वो क्रिएचर बोल रहा था। So the correct answer is here A. Bonku Babu felt very uncomfortable when, चलिए फोर्थ पे आते हैं। अनकंफर्टेबल क्यों फील कर रहे थे बंकू बाबू? तो करेक्ट आंसर होगा आपका A, the creature examined him by pressing his arms and legs with his finger, क्योंकि जो क्रिएचर है वो जांच पड़ताल कर रहे थे किस चीज़ से, अपनी फिंगर्स और फिंगर से आर्म्स और लेग्स को प्रेस करके बंकू बाबू का एग्जामिन कर रहे थे, ठीक है, इसलिए वो अनकंफर्टेबल महसूस कर रहा था। फिफ्थ पे आइए, the creature told Bonku Babu that his fault was that. Creature ने बंकू को, बंकू बाबू को कहा कि ये तुम्हारा फॉल्ट है। क्या फॉल्ट है इसमें? अब देखिए क्या होगा, यहाँ आंसर होगा आपका A, he allowed people to hurt and insult him, क्योंकि जो है बंकू बाबू चुपचाप रहते थे, इसका मतलब सभी लोग जो है अलाउड थे, मतलब मन, जो है उसको हर्ट करते थे और उसके मजाक बनाते थे, इंसल्ट करते थे बंकू बाबू का, है ना। क्योंकि अगर वो जवाब दे देता तो उसका इंसल्ट नहीं करता कोई, उसे हर्ट नहीं पहुंचाता। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाया सभी ने, बंकू बाबू का इंसल्ट किया, उसे हर्ट किया, क्योंकि वो चुपचाप रहता था, किसी को जवाब नहीं देता था। सिक्स का आइए, Ang left in his spaceship because, क्यों किया उसने अपनी स्पेसशिप को लेफ्ट, क्यों छोड़ दिया? Because, because he had to go to the planet Pluto, क्योंकि वो अपने प्लैनेट प्लूटो पर जाना चाहता था। तो चलिए नेक्स्ट है answer these question. First question है who was अंग, कौन है अंग? चलिए देखते हैं answer. Now see the answer. Ang was an alien from the planet Kranus. Ang जो है वो क्या था? एलियन था, ठीक है। कौन से प्लैनेट से? क्रेनियस प्लैनेट से, ठीक है। चलिए come to the second question. Second question है आपका, how did Ang come to earth, कैसे वो अर्थ पर आया? Ang was going to Pluto, Ang जो है प्लूटो जा रहा था इन his space ship, अपनी स्पेस शिप पर, but his instrument malfunctioned and he had to land on earth. लेकिन उसके इंस्ट्रूमेंट में माल फंक्शन मतलब कि कुछ खराबी हो गई और उसे लैंड करना पड़ा अर्थ पर। चलिए थर्ड देखते हैं जल्दी से। What did he tell Bonku Babu about his planet and about himself, उसने क्या बताया अपने बारे में, बंकू बाबू के बारे में और अपने बारे में? Ang told Bonku Babu that he was from the planet Kranus and That he was a far superior creature than man. Bonku Babu को बताया उसने कि वो जो है दूसरे प्लानिट से है, क्रेनस प्लानिट से है और बहुत ही सुपीरियर माइंड है, मतलब क्रिएचर है वो मैन के कंपेयर, बहुत ही having so much knowledge. And he know about fourteen thousand languages, बहुत मतलब चौदह हज़ार लैंग्वेजेस भाषाएँ जानता है। And had been to twenty five planets outside the solar system, और ट्वेंटी फाइव जो है लैंग्वेजेस वो जानता है जो प्लानिट के बाहर, सोलर सिस्टम के बाहर जो है बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was Pancha Ghosh so excited at the Sunday meeting? Sunday meeting के लिए पोचा घोष क्यों एक्साइटेड थे? Pocha Ghosh was excited at the Sunday meeting as he was telling everyone, क्योंकि वो सबको बताना चाहते थे about his bamboo grove, bamboo grove के बारे में, where all the bamboos around the pond, जो भी बैम्बूज है तालाब के चारों side, has shed their leaves. Shed होता है फैलना, उसकी जो पत्तियाँ हैं वो चारों साइड फैल गई हैं। Come to the fifth question, what was the first thing that Bonku Babu did not did on entering Sripati Babu's house? वह क्या चीज़ थी जो बोंकू बाबू ने घर में घुसते ही श्रीपति बाबूज हाउस के क्या किया? Bonku Babu burst into a guffaw. Guffaw means होता है खिलखिलाकर हंसना, ठीक है। And laughed loudly for a whole minute as soon as he entered Shripati Babu's house. जैसे बंकू बाबू घुसे उन्होंने क्या किया, खिलखिलाकर वो एक मिनट तक पूरा हँसते रहे जैसे वो श्रीपति बाबूज हाउस के अंदर एंटर किया उन्होंने। See the next question six. Bonku Babu had something to say to the people in Sripati Babu's house. Write against each of their names and what he told them. Shripati Babu के हाउस में घुसते ही जो है बंकू बाबू ने कुछ कहा और किस किस को क्या क्या कहा उनके नाम के आगे लिखिए। तो चलिए सबसे पहले चांदी बाबू के बारे में बात करते हैं। तो चांदी बाबू के बारे में क्या कहा? At your age hiding other people's shoes and umbrellas is not just childish but totally wrong. Kindly bring my umbrella and brown canvas shoes to my house tomorrow. तुम्हारी उम्र में जूते छुपाना, ठीक है, और अम्ब्रेला को जो है अम्ब्रेला और जूते छुपाना शोभा नहीं देता, बच्चों वाली हरकतें जो पूरी तरह से गलत है। तो कृपया कर मेरा अम्ब्रेला और ब्राउन कैनवास शूज़ जो है कल मेरे घर पहुंचा देना। अब नीधू बाबू को क्या कहा उन्होंने? If you call me Bunkun, अगर तुमने मुझे बुनकुन पुकारा, I will call you nitwit. मैं तुम्हें जो निटविट, निटविट होता है स्ट्रेंज, Stupid person, someone of poor intelligence और a stupid person, and you must learn to live with that. तो मैं तुम्हें क्या बुलाऊँगा, नीटविट बुलाऊँगा और तुम्हें उसी के साथ रहना पड़ेगा, इसी नाम के साथ जीना पड़ेगा। अब टर्न आती है श्रीपति बाबू की। तो श्रीपति बाबू को क्या कहा था कि हाँ आप जो है इंपॉर्टेंट मैन है, you are an important man and must have hangers on, तुम्हें तो लटका देना चाहिए, but please count me out from today. तुम बहुत ही मुख्य आदमी हो, लेकिन तुम्हें जो क्या कर देना चाहिए, हैंगर ऑन कर देना चाहिए। मतलब कि हैंगर्स यहाँ पे कांटा होता है कि तुम्हें जो है कांटा, कांटे की तरह मतलब उसे बता रहे हैं यहाँ पर Bonku Babu. But please count me out from today, लेकिन मुझे जो है आज ही क्या कर दे, मुझे अपनी काउंटिंग से बाहर निकाल दें। अब पोचा बाबू के बारे में क्या कह रहे हैं यहाँ पे Bonku Babu, you are here as well, तुम भी यहाँ पे हो। Let me inform you that last night, मैं आपको बता देता हूँ मुझे लास्ट नाइट जो है एक अंग से बात हुई, मतलब कि अंग जो है पहुँचा, कौन से प्लानिट से पहुँचा, क्रैनोस प्लानिट से पहुँचा, and landed on the pond in your bamboo grove. और कहाँ पे लैंड किया उसका प्लानिट, आपके तालाब के पास बैम्बो ग्रूव के नियर जो है वहाँ पे उसका लैंड हुआ planet. We had a long chat, हम, हम, अ, हमारी आपस में काफ़ी देर चैट हुआ, काफ़ी देर बात हुई। The Ang was most amiable, amiable होता है फ्रेंडली नेचर, तो उसका जो नेचर था वो काफ़ी फ्रेंडली था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ang has been described as a strange creature, creature very different from human, जो बहुत ही अजीब था ह्यूमन से और बहुत ही उसको डिस्क्राइब किया गया है अजीब क्रिएचर में। तो चलिए उसको कंप्लीट करते हैं। उसका हेड आइज कैसा था, नोज ईयर माउथ कैसा था, आर्म्स लेग्स हेयर बॉडी के बारे में बताते हैं। चलिए नाउ सी द आंसर. उसका हेड कैसा था, like a plain smooth ball, बिल्कुल बॉल की तरह प्लेन था। उसकी आईज कैसी थी, राउंड थी, सर्कल में, ब्राइट येलो थी और चमक रही थी बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर में। ईयर्स कैसे थे उसके, टाइनी होल्स थे। और नोज कैसी थी, टू होल्स थे, मतलब कि नोज की जगह दो छेद थे। माउथ का क्या था, माउथ का गैपिंग होल बहुत बड़ा होल था उसमें। आर्म्स एंड लेग कैसे थे, बहुत ही अमेजिंगली थिन, पतले थे। हेयर कैसे थे, हेयर तो थे ही नहीं, नो हेयर। बॉडी कैसा था, covered by a shiny pink outfit, मतलब शाइनी पिंक आउटफिट से पूरी बॉडी उसकी कम्प्लीटली कवर्ड थी। So hope you understood these answers very well. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए समरी के साथ, क्वेश्चन आंसर के साथ। So don't forget do like share and subscribe my channel. इतनी मेहनत की तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो बनता ही है। चलिए bye bye to all, take care, thanks for watching this.